ओके अलो फ्रेंट कैसे हो आप सब में हूँ विशी और आप देख रहें बॉन्टू इन्वेश यूट्यूब चैनल आज का जो हमारा टोपिक है वो इंडिकेटर है हम एटियार ट्रेलिंग स्टोपलोस के बारे में बात करेंगे कैसे हम इस इंडिकेटर को आसानी से यूज कर सकते हैं वो सब इस वीडियो में हम बात करेंगे और अभी तका आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिए क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते हैं और क्या है कि हमने क्या एक फूरी सिर्री बनायने का सोचा है पेहले हम इंडिकेटर के बारे में डिसक्स करेंगे बात में اाट करेंगी अगर आप कोई single indicator यूज़ करते हैं तो indicator के कुछ limitation होती है जब वो consolidate market होता है तो क्या है कि इतने अच्छे signal नहीं देते हैं तो इसलिए क्या होता है कि आपको पहले वो indicator पूरा समझना पड़ेगा उसके साथ अगर कोई दूसरा indicator लगा कि आप उस दोनों को मिला के कोई strategy बना रहे हो तो अच्छी बात है लेकिन पहले क्या है कि आपको एक knowledge होना चाहिए कि वो indicator work कैसे करता है उसमें क्या क्या अच्छे trade कैसे निकल सकते है single indicator जब use करो तब की बात है पहले क्या कि आपको indicator के बारे में knowledge होना चाहिए बार में किसी strategy के उपर आप work कर सकते हो और उसके केसे अच्छे trade निकल सकते हो ज़्यादा अच्छे अच्छे trade नहीं ज़्यादा अच्छे trade कैसे निकल सकते हो आपको पता चलेगा सो पहले आपको indicator को समझना पड़ेगा कौन सा indicator केसे अच्छा वर्क करता है वह सब तो यह आज हम देखने वाले हुए ATR trailing stop-loss indicator है मैंनली यह stop-loss की तरह work करता है मतलब आपको अगर stop-loss चाहिए trailing stop-loss तब यह indicator यूज होता है लेकिन क्या है कि कोई कोई इसरे क्या है कि trade लेने में भी तो वह भी देखते है अगर आपको कहीं trade लेना है तो कैसे trade ले मैंनली जो मैं यूज करता हूँ या अगर मेरे को यूज करना हूए इंडिकेटर तो मैं इसको trailing stop loss की तरह ही यूज करूँगा पहले देख लेते कैसे इंडिकेटर एड किया जाता है तो आप जाएंगे इधर studies में आपका जहां आप color change कर सकते हैं अगर आपको नहीं अच्छा दिख रहा है तो रेड में थोड़ा डार्क कर देता हूँ ग्रीन को भी में थोड़ा डार्क कर दे होता हूँ आपको क्या एक एक basic दीख सके अब यह हो गया क्या है कि ATR trailing stop loss एड हो गया है चलो मान लेते हैं कि किसी ने भी यहां से entry ली है तो पहला stop loss होगा जो टेक्निकल पर वरक करते हैं उसको पता होगा कि जहां से entry वहां से last low मतलब इधर यह इसका stop loss होता है बाद में जैसे जैस से कोई सीने entry ली होती तो यह आगे जाब के यहां इसको exit करवा था मतलब एक अच्छा खासा मुनापा हो चुका था इसमें तो इसमें देखो यह तो हो गया में जो बात है अगर आप इसे भी में अगर आपको कोई suggestion दू तो आप इसे telling stop loss की तरह यूज़ करें तो अच्छ चैनल क्या होनी चाहिए एक अच्छी बोडी वाली होनी चाहिए एक अच्छा वोल्यूम होना चाहिए और उसी candle का जब high break करें इसलिए high break करें तब आप इसमें entry ले सकते तो इधर से आप देखो तो यह entry इधर से आपकी होती नहीं तो आपको यह इधर से फले मूँ मिला लेकिन आपके entry होते नहीं कोई बात नहीं आगे देखते तो यह हो गया तो इधर से आभि आपके entry होती नहीं क्यू नहीं होती। तो आपके आए कि यह फेक सिगनल से बच जाते तो फिर से क्या आए कि ग्रीन आये तो आप देख रहे हो तो ग्रीन कलर की अच्छी बोड़ी वाली कैंडल मिली जब उसका हाई ब्रेक हो तो इसका हाई ब्रेक होता है ग्याराजार साथ सो पचास एप्रोक्सिपी फोटी एट मात्राजाइ तो पहलन रहा हो अब हो तो जैसे ही जबुझे इस सेजने का सिस्क्राण टेट होता है जहां तक यह तो न यह पास चला जाए तब हम इसमें entry लेंगे, stop loss उपर या नीचे रखेंगे, stop loss छोटा होगर target बड़े होंगे, तो इसमें इधर था थोड़ा नीचे गया, बाद में एक नीचे move दिया है, तो यह क्या है कि थोड़ा दूर है, तो में होता तो यहां नहीं लेता, मैं चितना हो सके, उतना touch करने को देखता हूँ, तो बाद में इधर से buy signal आया, देखो यह हुआ, यह देखो touch किया, मतलब कोई बात ने उपर चेह, लेकिन यह undecisional candle आ गई है, तो में इधर से क्या है कि next candle का wait करूँगा, अगर एक अच्छी बोडी वाले green कलर की candle बना देते हैं, तो हम इधर से buy कर लेता, तो यह वही हुआ है कि एक नीचे touch करने को आया, बाद में क्या हो एक undecisional candle बनाई, बाद में उसमें क्या हो कि एक green कलर की candle बनाई, बाद में इसका high break होने पे हम entry लेते, तो इधर से हमारी entry होती, बाद में जब तक यह reverse नहीं होता, तब तक हम इसमें रहते, अगर मैंने सोचा होता है कि इतना profit होने के बाद में निकल जा होता, तो इतना profit hit हो जाने के बाद में निकल जाता, तो यह दूसरी strategy थी कि आपको क्या है कि wait करना है कि और देखो यह से भी है, कि आपको इधर cell signal जाता है यह से नहीं हो, यह cut करके निकल गया है उपर, तो यह से नहीं लेना, आपको देखना है किसी line पे touch करके, अगर देखो, मैं अब यह हाल फिलाल की बात कर रहा हूँ, यह इधर से आ रहा है, तो अभी यह देखो, यह क्या है कि sell signal देने का try कर रहा है, लेकिन अभी तक दिया नहीं, तो मैं क्या करूँगा, अगर यह इधर से क्या है कि conditional candle बना दिये, अगर यह इधर से color, red color की जगा, green color की candle बना देती है, तो मैं क्या करूँगा, इसके नीचे stop loss लगाऊँगा, जैसे ही वो candle finish होते है, उसका जो भी high होगा, वो break होने पे मैं buy side लूँगा, I hope यह दोनों तरीके आप entry लेने के समझ गये होंगे, लेकिन मेरा suggestion यही है, कि आप इसमें entry ना लो, इतना बेतर होगा, आप इसे styling stop loss की तरह यूज़ करो, तो सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा, ना कि entry के लिए, आप इसमें entry लेना चाहते है, तो आपकी मर्जी है, आप इसमें entry ले सकते हो, कोई दिकत है नहीं, अगर आपको इसमें entry लेना है, तो आप पहले इसमें प्रैक्टिस करो, बैक टेस्टिंग करो, देखो, जब भी यह फ्लेट मार्केट होगा, तो मैं आपको लिख के दे देता हूँ, यह आपको क्या है कि लोसी करवाएगा, तो बहतर है कि आप दूसरे इंडिकेटर है, इसको यूज करो, आप इसे स्टेलिंग स्टोपलोस की तरह यूज करो, इन सिंपल में लास्ट में बता देता हूँ, कि आपको अगर इसमें entry लेना है, तो कैसे लेना है, एक बार रिवाइस करवा देते हैं, जो पहला तरीका ह आजाता है, तो बड़ी बोडी वाली रेड कलर की कैंडल होगी, और उसी कैंडल का लोब रेक होगे, तब हम सेल साइड के लिए जाएंगे, यह पहला तरीका था, बाद में दूसरा तरीका यह है, कि जब भी यह सिगनल दे, तब आपको वेट करना है, यह फिर से रिवर्स से रिवर्सल साइड, मतलब फिर से नीचे जाने का साइड चब दे, तब आप इसमें सेल कर सेकते हो, आपको इसमें देखना पड़ेगा, दोनों में से कोई भी अगर आप यूज कर रहे हो, तो आपको यह सही लग रहा है, आपको इसमें मजा आ रहा है, तब ही आप इसमे कर देना आप लाइक कमेंट कर गों तभी तो में मोटेवेशन मिलेगा और एसे वीडियो आगे लिकाएंगे मैंने आगे भी बोला है कि मैंने एक सीरीज बनाने का सोचा है तो आपका सपूर्ट मिलेगा तभी तो मैं सब कुछ यह कंप्लिट कर पाऊंगा चलिए मिलते अपन